राम राम साथ मैं आज आपको water neck design बिताऊंगी उसी के लिए हमने पेस्टिंग पेपर ले लिया है इसे दो बाग में इसे फोल्ट कर लेंगे पहले हम इसे water neck cutting करेंगे water neck लंबाई हमारी 4 इंच होगे चुड़ाई हमारी 1.5-3 इंच होगे पर यहां पर हमें एक बोक्स मना लेंगे बोक्स के अंदर क्योरे से सेव देदेंगे गुलाई की यहां से निच्छे से हम लंबाई 5 इंच लेंगे 5 इंच की इसी तरह से सेव देदेंगे जहां पर हमने निच्छान लगए बादता कि इसे सेव देदेंगे और यहां से कटिंग कर लिएंगे और हम निच्छे से इसी तरह से गोल सेव में पेपर को इसे कटिंग कर देंगे हमने पेस्टिंग पेपर इसी तरह से कट कर लिया है अब इसे कपड़े पर अटेज करेंगे हमने कपड़े पर अटेज कर लिया है इसे दो बाग में से फॉल्ड करते हुए बीच सेंटर से यहां पर हम कट लगा लेंगे यहां पर हमने कट लगा लिया है और कुर्ति को पर इसे अटेज कर देंगे इसी तरह से अटेज करने के बाद हम अंदर का इस्ट्र कपड़ा कट कर देंगे कपड़ा कट करने के बाद हम यहां पर चोट चोटे कट लगा लेंगे यहां पर हमाड़ी गुड़ाई है आपर हम कट लगा लेंगे हमने कट लगा के हमने फोल्ड कर लिया है गला त्यार हो गया है अब हम गोल्डन कलर का एक चोटा पीस लेंगे इसी में से हम एक पेर की मार्जन रखते हुए प्लेट डाल देंगे इसे हम अड़ाई तीन इच की लगबग हम प्लेट डाल लेंगे इसी तरह से हमने यहां पर तीन इच की दूरी तक हमने प्लेटे डाल लिया है यह देखो यह हमारी प्लेटें अच्छी से डल गई है प्लेट वाला कपड़ा हम निच्छे क्यों रखते हुए इसे यहां पर अटेज कर देंगे प्लेट मारी बीच सेंटर में आने चाहिए और रूपर से हम गॉल्डन कलर के कपड़ागे से सिलाई कर देंगे हमने सिलाई कर दिया है अब प्लेटों को हम उपर नीचे क्यों रे से इसे फॉल्ड कर देंगे सबी प्लेटे को बीच सेंटर से से तकते वे यहां पर फॉल्ड कर देंगे यह देखो हमारी प्लेटे फॉल्ड होगी है इस तरह से हमारे लुक आएगा अब हम गॉल्डन कलर के तागे से यहां पर सिलाई दे लेंगे इसी तरह से हमें तीन चार सिलाई दे लेंगे हमने यहां पर चार सिलाई लगा लिए इसी तरह का हमारा डिजैन त्यार हो गया है अब हम इसी से में यहां से कोटन लेश लगाएंगे यहां पर हमने लेश अटेज कर दी है यहां बीच सेंटर में यहां पर गॉल्डन कलर के दो बटन लगा लेंगे यह मारे इस तरह का डिजैन त्यार हो गया है